अब अगले महापुरुष के बारे में जानते हैं, जो है हवलदार बाबा मोदन सिंह। हवलदार मोदन सिंह भारतीय सेना के सर्वे विभाग, सर्वे डिपार्टमेंट के सर्जेंट थे। मोदन सिंह 1935 के मार्च में वादी में आए, लेकिन बर्फ की वजह से उन्हें वापस लौटना पड़ा। उसी साल जुलाई में वह सोहन सिंह से मिले और उनके योगदान में शामिल हो गुरुद्वारे के निर्माण में का उनके प्रयासों में शामिल हो गए। संभव, संभवतः अधिक क्षेत्र की सर्वेक्षण करने के लिए एक दूसरे से अलग-अलग पहाड़ियों पर खोज रहे थे। जब मोदन सिंह कुंड के निकट पहुंचे तो सब तरफ कोहरा था, परंतु जैसे ही मौसम साफ हुआ, बाबा ने अपने सामने एक स्पष्ट नीला कुंड देखा जो सात शिखरों वाले पर्वतमाला से घिरा हुआ था। उन्होंने सोचा, क्या आखिरकार वह स्थान मिल गया है जिसे वह ढूंढ रहे थे? बाबा को उस समय गुरु गोविंद सिंह जी की छवि के दर्शन हुए और मोदन सिंह को यह संकेत मिला कि यह तपस्थान है जहां पर गुरु गोविंद सिंह जी ने 1200 साल दुष्ट दमन के रूप में तप किया था। संत सोहन सिंह ने इस तपस्थली का प्रचार करने के लिए गुरुद्वारों में संगठन से मिले और वे अमृतसर भी गए, लेकिन किसी ने कोई सहायता नहीं की। इसके पश्चात संत जी भाई वीर सिंह से मिले और जब आखिरकार भाई वीर सिंह को लगा कि वह स्थान गुरु गोविंद सिंह जी की बचित्तर नाटक में दिए गए विवरण के साथ मेल खाता है, तो भाई वीर सिंह ने सोहन सिंह को 2100 रुपये दिए। आप समझ सकते हैं उस जमाने में 2100 रुपये बहुत ज़्यादा हुआ करते थे, जिनका उपयोग झील के किनारे एक छोटे से गुरुद्वारे के निर्माण की शुरुआत करने के लिए सामग्री खरीदने के लिए किया गया। भाई वीर सिंह ने स्वयं हेमकुंड की खोज का प्रचार किया ताकि उसके विकास के लिए और धन जुटा सके और प्रबंध कर विकास में योगदान दे सके। अब अगले महापुरुष के बारे में जानते हैं, मुखिया रतन सिंह चौहान और नंदा सिंह चौहान। संत सोहन सिंह और बाबा मोदन सिंह ने गांव के मुखिया रतन सिंह चौहान और गांव के लोगों से ऊपर एक गुरुद्वारा बनाने की बात की और उन्हें यह आश्वासन दिया कि वे गुरुद्वारे के निर्माण के साथ ही वहां पर पहले से स्थापित पुरातन श्री लक्ष्मण लोकपाल मंदिर की पवित्रता को बरकरार रखेंगे और मंदिर को और भी बड़ा बनाने में पूरा सहयोग। पर गांव के बड़ों ने अनुमति दी, मंदिर को बढ़ाया गया और गुरुद्वारे की पहली इमारत बनाने में गांव के मुखिया रतन सिंह चौहान, उनके बेटे नंदा सिंह चौहान ने अन्य स्थानीय निवासियों के साथ संत सोहन सिंह और बाबा मोदन सिंह जी की पूरी आस्था, ईमानदारी और निष्ठा के साथ सहायता की।
निर्माण कार्य के लिए उन्होंने पांडुकेश्वर से एक ठेकेदार गंगा सिंह भंडारी की सेवा ली। एक 10 फीट लंबाई और 10 फीट चौड़ाई की पत्थर के गुरुद्वारे का निर्माण शुरू हुआ, जिसमें झील के पत्तीदार की ओर तीन फीट चौड़ाई का वरंदा था। अगले साल के नवंबर में यह संरचना पूरी हो गई और यह वह जगह झील के किनारे पर थी जिसे गुरु के ध्यान के स्थान के रूप में सूचित किया गया था। भाई वीर सिंह द्वारा दिए गए गुरु ग्रंथ साहिब की स्थापना के बाद हेमकुंड गुरुद्वारा 15,210 फीट की ऊंचाई पर बनाया गया एकमात्र गुरुद्वारा है। इस गुरुद्वारे में संत सोहन सिंह जी और बाबा हवलदार मोदन सिंह जी ने वाहेगुरु के प्रति निष्ठापूर्ण सेवा की। संत सोहन के निधन के बाद हवलदार मोदन सिंह को गुरुद्वारे की जिम्मेदारी सौंपी गई। हेमकुंड साहिब तक यात्रीगण को पहुंचाने के लिए एक उचित पथ की कड़ाई। सर्दियों में जब हवलदार मोदन सिंह वापस मैदान को लौटते तो वह भक्तों को हेमकुंड के गुरुद्वारे और उसके महत्व के बारे में बताते। बाबा जी की gurudwara hemkund sahib की कथा कहानियों से प्रभावित हो जल्द ही संगत हेमकुंड साहिब की यात्रा के लिए तत्पर हो उठी और यात्रा प्रारंभ हो गई। मास्टर कर्म सिंह द्वारा लाया गया जत्था शायद प्रारंभिक जत्थों में से एक था। कोई प्रत्यक्ष मार्ग न होने के कारण संगत के लिए ट्रैक की यात्रा बेहद कठिन थी। हर यात्री को स्थानीय लोग हाथ पकड़कर इस कठिन पहाड़ी क्षेत्र और कठोर मौसम की परिस्थितियों में ले जाते थे परिस्थितियों में ले जाते थे। मार्ग प्रदर्शन और यात्रियों की सहायता के लिए पुलना गांव के मुखिया के पुत्र नंदा सिंह चौहान सदैव तत्पर रहते थे। जैसे जैसे समय और प्रचार के साथ संदक, संगत अधिक संख्या में आने लगी। तो भाई आपने देखा होगा कितनी विचित्र एक कहानी और एक कथा जो कि हम सोच भी नहीं सकते उस बारे में, उस ज़माने के बारे में, जब मतलब लोगों के इतना प्रयास है, जो इतने महान महान जो गुरु के प्रिय ही कहूँगा, क्योंकि गुरु ने शायद उनको खुद ब खुद चुना होगा इस शुभ कार्य के लिए, जिसको आज पूरी दुनिया जानती है और दर्शन करने आती है। तो देश विदेश से यहाँ पे श्रद्धालु भक्त संगत जो है यहाँ पे दर्शन करने आते हैं। उस होप सो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई। पसंद आई तो प्लीज़ इसको शेयर करें ताकि और जो है लोगों को भी इनके बारे में मालूम पड़े, इन महापुरुषों के बारे में। और अगली नेक्स्ट वीडियो होगी छोटी सी, जो श्री हेमकुंड साहिब का जो निर्माण कार्य, जो डिज़ाइन है, उनके पीछे के जो इंजीनियरिंग माइंड थे, कौन थे, कैसे उन्होंने बनाया, क्या उनकी इच्छा रही, इंटेंशन अंदर से थे कि ऐसा ही बनाना है, क्यों बनाना है, साइंटिफिक रीज़न, हर चीज़ें थोड़ी सी समरी में मैं बताऊँगा। फिलहाल दोस्तों समाप्त करते हैं, धन्यवाद।